कराची से खबर है जहां एरपोर्ट इगनल के करीब धमाका हुआ जहां चीनी नागरिकों के काफिले पर बलुचिस्तान लिप्रेशन आर्मी यानि बेले की लड़ाकों ने हमला किया आरे हैं कि साथ चाइनीज की डेथ हुई है बाइस चाइनीज उसके अंदर गायल है और कई उसमें से काफी सीरिसली इंजर्ड है जिससे ये पता चलता है कि साब जो डेथ टोल है वो उपर जा सकती है क्यों क्यों ऐसे किया जाएगा तो इंटरनेशनल एरपोर्ड पर हमला किया है अब जो चाइनीज है उनको टार्गेट करना किस का है अब इंडिया जो है या बहुत सरे ममालक जो है अब आब मुसाल दें चाइनीज प्रीमियर पाकसान आ रहे है ग्यारा साल बाद प्राकसान आ रहे हैं मुझे बाब बताएं आप उनको क्या मैसेज दे रहे हैं चाइनीज प्राइमिनिस्टर को अधे कराची शहर में सुना और ढूँआ उसका जो निकला था वह बहुत दूरतल देखा गया इंडिया के जैशन कर साथ भी वहां जाएंगे चाइना के प्राइमिनिस्टर वहां पह ओगे इतना फाल यहां अगने प्राण ऊभयो न'sक्ति कर दोस्तों आप खुगी है अब यहां पर बात हुरे है कराची की अब एक एक ऐसी चीज़ सुन्ते हो गयर कि बेक्लोचिसतान के अंदर पर बात अब आम होती जा रही है बलोच लिब्रेशन आर्मी हो या फिर टीटीपी हो अब जहांतर तो हमले ऐसा लग रहा है कि बेले ही कर रही है पिछले अगर आप कुछ एक दो साल पहले देखो तो पाकिसान का जो स्टॉक मार्केट का जो में हिट कॉर्टर है वहां पर भ जो जो दुमागे होते है उसमें चाइनी जनागरी को अच्छा से टार्गेट किया जाता है उसके बाद चायना है उसको पर पाकिसान का करती springs करती है लेकि उसके बाद कुछ हो नहीं पाता और दिक्कत यह हो जाती है उनके लिए कि भाई इस तरफ से ना जिला जाता है ना उस तरफ से जिला जाता है भी या फिर टीटीबी पर कंट्रोल नहीं कर पा रहे है बाकिसानी आर्मी और दूसरी तरफ चाहने को कुछ क्या भी नहीं पाएंगे तो यहां पर यही बात हो रही है ज्ञादा से ज्ञादा हो यह कहने हैं कि इस में इसके साथ यह वीडियो शुरू करते हैं और हां दोस्तों सूपर ठैंक्स के जरी दिर हमारे मदद करना ना भूले चाइनीज जो हैं उनको टार्गेट किया गया कराची पाकसान के अंदर कहा जादा है कि चाइनीज स्टाफ जो था वो पोर्ट कासम एलेक्टरिक पावर कंपनी जो है उसके लोगों को लेके जाया जा रहा था कि रात कल गैरा बजे जो है वो तके बन चार लोग ज जो एक तो कंडेम करते हैं दूसरा इन्वेस्टिगेशन चाहिए और तीसरा हमें पनिश्मेंट देख करें उन लोगों को यह अमेरिकन स्टाइल है कि जी आप हमें पनिश्मेंट कराएं यह करें अमेरिकन तो फॉल्व अप करते हैं बहुत जादा लेकिन मसला यहां पर य पाकिस्तान के अंदर और चाइनीज को क्यों टार्गेट किया जाता है क्यों चाइनीज को दूसरी बात यह है कि वह समझते हैं कि अगर चाइनीज को टार्गेट करेंगे तो इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी है ऐसा दमाकala जिस लग्माके को आधे कराची शहर में सुना और ढूआ उसका जो निकला कि वह बहुत दूर तर ढगए जोंग क्या पाकिस्टमेंट यह सिर्फ एक हफ्ते पहले हुआ है उस इतनी बड़ी स्टैंडाय कोपेशन ऑगनाइज़ेशन की कॉंफरेंस से जो के जिसमें करीब 25 कंट्रीज के ऑफिशल आने वाले इंडिया के अपर जाएंगे चाने प्राइम पहुंच रहें और दूसरे बड़े वरेकर रॉश्या के भी पहुंचेंगे वहां पर सारे बड़े कंट्रीज के बड़े लोग वहां पहुंचेंगे उससे पहले इत्ता सब्सक्राइब कर देना चाहिए पाकिसान की तरकी का रास्ता रोको कारोबार बंद करो यहां पर अब चाइनीज टार्गट होंगे अब थोड़े दिन और बाद स्यों की कॉन्फरेंस है पाकिसान में आप क्या समझते हैं क्यों क्यों ऐसे किया जाएगा जब आपको इस सी के खिलाब हकूमत के खिलाब अवाम के खिलाब लड़ रहे हैं ठीक है जी जिसे वह कहेंगे ना रोज कोई नो कोई बंदे मारते हैं पंजाबियों को टार्गेट करते हैं चाइनीज को टार्गेट करते हैं जिस से पाकिसान की मिलिटरी एस्टेबलिश्मेंट को समझते है के दबाएं उनको कमजोर करें मैं सलाम पेश करता हूं इमरान खान को जिस शख्स ने इस मुलक में आग लगाने में कोई कमी नी चोड़ी सारा दिन पाकस्तान के टीवियों के उपर तमाशे चलते रहते हैं और हम देखते रहते हैं कि जी चड़ाई कर दी जी मुझे यकीन कर कि माने मैं अभी एक इंटरनेशनल फलाइट लेके पाकस्तान आ रहा था तो जहाज में सारे पाकस्तानी एकी गाल कार रहा है था पाकस्तान के लाद बड़े खराब हो गए हैं वहां पे तबाही हो गी है यह जब छड़कों पे जो नज़र आएगा तो दुनिया ने मैसिज करता है तुनिया से क्या बन रहा है यारом मरण सुन आपक्स्तान को आग में जोंग रहे हैं इनकी तसकीन यह है कि मुलक में आग लगे वाहink दश है आप पंजबी है ना भो देकता है पत्ठान ना भो देकता आप्ठान ना वो देखता आप चाही नहीं हैं ना वो इसा लगाने के लिए साथ में वह आ रहे थे उसमें कुछ इंजीनियर्स थे जो के चेवलापमेंट पे या जिन्टा नहीं है इनको पता नहीं है इनको जिनता भी नहीं है क्यों कि वह इनरान खान के आदमियों को पीटमे में लगी जा ऑदमियों को इस चीज में लगी है कि जाके उपकाइव और घबरा गये पानी में पिया होगा आज राखी अभी चैद हैं यह मुझे नहीं पता कि कराचे ने खितने दिल रहे हैं मुझे यह भी दिल पता एक बाद तो समझ में आ गया होगा कि भाई यहां से क्षिक लो तो जादा अच्छा है क्योंकि यहां पे कभी भी मैं मुझे बहत्तर हुरे मिल सकते हैं वैसे भी सामने फट गया बॉंग तो वैसे हो जाएगा नहीं तो डर से मर जाओंगा मैं ऐसा भी होता है और उसी चीज़ यह हमला जो वो कुछ भी नहीं देखता है यह देखता है आप पाकिस्तान है आपके उपर हमला करेंगे पाकिस्तान कमजोर होगा बस करते हो उसको एक चीज़ नजर आती है बैरहल अब यह जो चाइनीज पर आपने टार्गेट कर दी है जी जी ब्लोच जी लिब्रेशन आर्मी बी यले बी यले यार कैसे रिसकाम कर सकती है जब तक उसको बस पैसा नौ यूज़ डेजिगनेटेटे टेरिस्ट और्गनेज़ेशन है यूएस डेजिगनेटेट टेरिस्ट ग्रूप है ठीक है स्विसेड बॉंबिंग करती है पूरे पाकस्तान के अंदर अब मुझे ये बताएं कि वो समझते हैं जी कि हमारा क्या हम तो इंफरस्ट्रक्चर पर टार्गेट करेंगे हम तो जाँ जाँ चाइनीज हैं उन पर टार्गेट करेंगे ठीक है हम तो जाबियों पर टार्गेट करेंगे ताकि हमारा रौला मचे ना मसले को internationalize कैसे करना है वो कहते है वो एक हमारी है पाकिस्तान से महरूं बलोज साहबा वो भी यह करती है जी मसले को internationalize करना है वो क्या करती है कि वो जो दैश्चतगर्दानों हमला होते है वो इसको तो condemn नहीं करती है इसके उपर वो सितना को कह देंगी कि हम violence के खलाफ है ठीक है वो अवाम में पुलिटिकल एंड सिविलियन सपोर्ट त्यार करती है और जो दैशतगर्द ग्रूप है ये डिरेक्ट टार्गेट करते हैं ताके मुलक के अंदर अब मैं यह नहीं कह रहा कि बलोचस्तान के मसलें जैन्वन नहीं है बड़े जैन्वन बाते हो करती है महारंग पुलोच और उनके बहुत सारे साथी बहुत जैन्वन बाते करते हैं अब वो टार्गेट कर रहे हैं पाकस्तान की पाकुछ के उपर टेली बन्याद होगे उनको समझ आ गई है उनको भैसाव समझ आ गई है चाइनीज को टार्गेट करो अब इंटरनेशनल ए टार्गेट करना है अब इंडिया जो है यह बहुत सरे ममालक जो है आप आप मुसाल ने चाइनीज प्रीमियर पाकसान आ रहे हैं ग्यारा साल बाद प्राकसान आ रहे हैं मुझे बापते हैं आप उनको क्या मैसेज दे रहे हैं चाइनीज प्राइम निस्टर को यही मैसेज से यह मैसेज चाइनीज वजीर आसम के लिए यह मैसेज अब बाकियों के लिए जैस शंकर कल को कह सकता है पाइन मेरी जो है ना वह लाइन और रिस्टुशन ठीक नहीं हम आम ऑनलाइन जॉइन करें एक बात